नमस्कार, Sangeeta's Kitchen में आपका स्वागत है। जैसा आप देख रहे हैं, हमने गणपति बप्पा को यहाँ पे रखा है और हम बनाने जा रहे हैं मोदक। मैंने एक तरीके का मोदक यहाँ बना के रखा है जिसको हम कह रहे हैं केसर का मोदक। तो मैं आज आपको विधि बताती हूँ। एक सिंपल तरीके से हम बनाएंगे मोदक और उसको अलग अलग कलर देके इसको बहुत ही सुंदर बनाएंगे। देखिए, तो ये मेरे पास है चावल का आटा बिल्कुल बारीक, साथ में है ये मिल्क पाउडर और ये है बारीक पिसी हुई चीनी, इलायची पाउडर, शुद्ध देसी घी। ये मेरा गाय का घी है इसलिए येलो है, और ये रूम टेम्परेचर पे दूध है। साथ में मैंने काटे हैं काजू और बादाम, और साथ में ये है किशमिश और ये है पिस्ते। तो चलिए शुरू करते हैं। इनमें से कोई भी इंग्रेडिएंट अगर आपके पास नहीं है तो कोई चिंता की बात नहीं है, बात है श्रद्धा की। तो देखिए, ये मैं ड्राई रोस्ट करने जा रही हूँ चावल का आटा, बिल्कुल ड्राई हम इसको रोस्ट करेंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। चावल के मोदक बहुत ही बढ़िया बनते हैं। अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो आप चावल को धो सकते हैं, उसको थोड़ा सा ड्राई कर लीजिए धोने के बाद, और फिर आप उसको पीस सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा ये फाइन पाउडर बन जाएगा और आप उसको फिर छान सकते हैं। तो देखिए, मैं इसको हल्का भूनूंगी, मुझे इसको ब्राउन नहीं करना, सिर्फ एक इसका कच्चापन हमें निकालना है। चावल से बहुत ही अच्छे मोदक बनते हैं। आप प्योर मावे का भी मोदक बना सकते हैं, आप सूजी से बना सकते हैं। तो जो आपके पास अवेलेबल हो आप उससे ये ज़रूर बनाइए। तो ये देखिए, ड्राई रोस्टिंग हो रही है, इससे बिल्कुल हल्के हो जाते हैं। दूसरा तरीका होता है, आप इसमें गर्म पानी डालिए और एक आटे की तरह इसको गूंथ लीजिए और फिर इसको मोदक को आप स्टीम कर सकते हैं। तो आप तरह तरह की विधि देख सकते हैं। मैं आपको सबसे आसान और झटपट बनने वाले मोदक सिखाने जा रही हूँ। Sangeeta's Kitchen में हम हमेशा जो भी recipe शेयर करते हैं वो बिगनर्स recipe होती है, ताकि पहली बार भी अगर कोई बनाए तो उसको झटपट बना सकता है। तो देखिए, ये अब काफी अच्छे से हो गया मेरा चावल। तो अब चलते हैं आगे के प्रोसेस में।
अब देखिए ये चावल में से अच्छी सी खुशबू आनी शुरू हो गई। तो मैं इस समय में इसमें डाल दूंगी ये मिल्क पाउडर। आप चाहें तो आप कंडेंस मिल्क भी डाल सकते हैं, पर मैं इसको बिल्कुल मावे की तरह से तैयार कर रही हूँ। तो ये देखिए मैंने इसमें डाल दिया ये मिल्क पाउडर। इससे बहुत ही अच्छा क्रीमी टेक्सचर हो जाएगा। साथ में मैं डाल रही हूँ ये इलायची पाउडर, एक बढ़िया खुशबू के लिए। और अब मैं डाल दूंगी इसके अंदर ये दूध। दूध डालते ही हमें इसको चलाना पड़ेगा ताकि ये लम्स ना बने। और इसको स्मूथ करने के लिए मैं डाल दूंगी इसके अंदर घी। तो ये एक तरीके का हमारा मावा बिल्कुल बढ़िया हो जाएगा तैयार। तो चलिए मिलते हैं थोड़ा सा इसको सेटल करने के बाद। तो देखिए ये चावल का आटा काफ़ी एक साथ इकट्ठा होना शुरू हो गया। इस समय पे मैं डाल दूंगी ये पिसी हुई चीनी। चीनी आप स्वाद अनुसार डालिए, पर क्योंकि हमारे पास मिल्क पाउडर भी था उसमें भी थोड़ी मिठास है और दूध जो हमने डाला वो भी थोड़ा मीठा होता है। तो ये सब चीज़ें डाल के हम इसको नीट कर लेंगे एक आटे की तरह। और जब ये ठंडा हो जाएगा तब मैं आपसे मिलती हूँ। अब आप देख सकते हैं ये बढ़िया हो गया हमारा मोदक का मावा तैयार। कितना अच्छा लग रहा है और बिल्कुल स्मूथ है। तो मैं गैस को करूंगी बंद। और मैं क्योंकि आपको अलग अलग कलर के मोदक दिखाऊंगी तो ये मैंने छोटे छोटे बोल्स लिए हैं, इसके अंदर हम इसको ट्रांसफ़र करेंगे, क्योंकि गणपति को भी कलर्ड मोदक बहुत अच्छे लगते हैं और वो खुद लाल बादशाह हैं, तो उन्हें ये सब चीज़ें बहुत ही पसंद आती हैं। और क्योंकि हम गणेश चतुर्थी बहुत विधि से मनाते हैं तो हमें हर चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि हमारे जो इष्ट देवता हैं उन्हें क्या पसंद है। तो ये देखिए मैं बिल्कुल अलग अलग कलर के आपको मोदक बना के दिखाऊंगी। अभी ये बहुत गर्म है इसलिए इसको हम हाथ नहीं लगा सकते। तो ये देखिए ये मैंने 4 किस्म के ट्रांसफ़र कर दिए और एक मैं प्योर वाइट रखूंगी।
बिलीव करिए, इससे बढ़िया मिठाई और इतनी जल्दी नहीं बनती। तो ये हो गई, आप ये देख सकते हैं। और ये है मेरे पास मोदक का एक मोल्ड, जिससे मैं ये बना के आपको दिखाऊंगी। तो अब मैं इसके अंदर थोड़े सी food कलर डाल रही हूँ। सबसे पहले मैं डालूंगी इसके अंदर ये येलो केसरिया कलर। हम थोड़ा सा इसमें केसर का स्ट्रैंड भी डाल सकते हैं। और दूसरे में मैं डाल रही हूँ ग्रीन, बहुत थोड़ा सा, हमें हल्का सा कलर चाहिए तो हम ज़्यादा नहीं डालेंगे। और एक बिल्कुल ही पीला रंग है तो मैं ये डाल देती हूँ इसके अंदर। और एक मैं बनाऊंगी स्ट्रॉबेरी। तो स्ट्रॉबेरी बनाने के लिए मेरे पास है एक बहुत ही अच्छा लाल लिक्विड कलर, तो ये मैं इसमें डाल देती हूँ। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे ये food कलर्स, बहुत ही सेफ। और इसको अब मैं अच्छे से मिला के और इसका बढ़िया सा स्मूथ कलर तैयार करूंगी। तो चलिए मिलते हैं थोड़ी देर में, जब ये मोदक का बैटर हो जाएगा ठंडा। अब ये देखिए, ये मैंने अमेज़ोन से एक मोल्ड लिया है, वहाँ तरह तरह के मोल्ड मिलते हैं। और अब मैं सबसे पहले ये ग्रीन बनाने जा रही हूँ। तो हम क्या करेंगे, इस तरह से इसको स्मूथ करेंगे और इसके अंदर मैं डालूंगी थोड़े से पिस्ते। दोनों साइड पे हम थोड़े से पिस्ते डाल के और क्या करेंगे, इसको यूं रख देंगे, इस तरह से इसको फैलाएंगे और इससे इसको क्लोज कर देंगे। आप देख सकते हैं जो एक्स्ट्रा बैटर हो वो आप इसमें डाल दीजिए और पीछे से भी हम इसको अच्छे से स्मूथ करेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया और अच्छा ये हो जाएगा तैयार। तो हम जितना दबाएंगे उतना सुंदर और बढ़िया बनके होगा तैयार। और अब मैं इस मोल्ड को इस तरह से खोलूंगी। आप देख सकते हैं ये हो गया मेरा पिस्ते का। आप देख सकते हैं कितना सुंदर, कितना प्यारा लग रहा है ये मोदक। तो इसको मैं यहाँ रख दूंगी। अब मैं आपको दिखाती हूँ केसरिया। तो केसरिया में हम वापस थोड़ा सा घी लगाएंगे, हर बार वैसे लगाने की ज़रूरत नहीं होती। अब इसमें मैं क्या करूँगी, थोड़े से बादाम इसके अंदर डालूंगी और थोड़ी सी किशमिश।
आप जो भी चाहें ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। और ये बढ़िया केसरिया मोदक मेरा बनके होगा तैयार। तो पहले आप इस तरह से लीजिए और एक बॉल से जैसे बना के थोड़ा सा इसको लंबाई के बल करिए और इस पे रख दीजिए। देखिए कितना आसान है। और धीरे से हम यहाँ टर्न करेंगे ताकि जो ड्राई फ्रूट्स हमने लगाए हैं वो भी इस पे साइड में आ जाएं। और ये जो पीछे है इसको हमें स्मूथ करके दबा देना। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया। ये बाकी मैं हटा देती हूँ इधर से। और अब हम इसको खोलेंगे। देखा आपने कितना प्यारा हुआ हमारा केसर का मोदक तैयार, लाजवाब। तो इसको भी मैं इस प्रकार से यहाँ रख दूंगी। तो अब हम चलते हैं हमारे पीले रंग के मोदक की तरफ। अब पीले रंग पे कौन सा ड्राई फ्रूट दिखेगा, तो हम क्या करेंगे, इसके अंदर मैं डालूंगी थोड़ी सी किशमिश। किशमिश येलो कलर में बहुत अच्छे से दिखेगी। और मैं डाल दूंगी थोड़े से पिस्ते। ये हरे पिस्ते भी बहुत अच्छे लगेंगे। और अब हम ये मोदक इस तरह से गोल करेंगे, बहुत ही प्यारा सा कलर आएगा, आप देखिए। और इसको अब हम धीरे से यहाँ पे बंद कर देंगे। जितना भी एक्स्ट्रा बैटर है वो आप हटाते जाइए। और ये देखिए, इसको मैं वापस इसमें रख दूंगी। और ये पीछे से भी हम इसको, पीछे का हिस्सा बहुत स्मूथ करने से अच्छा हो जाता है। तो ये देखिए हो गया बिल्कुल हमारा मोदक तैयार। ये देखिए, जब तक ये खांचे में ना जाए तब तक आप करते रहिए। और ये एक्स्ट्रा जो बैटर है इसको आप हटा दीजिए, नहीं तो क्या होगा, वो ग्रूव्स नहीं बनेंगे। तो स्मूथ करने के लिए हमें ये एक्स्ट्रा चीज़ें सब हटानी होंगी। तो देखिए है ना आसान और कितना बढ़िया बनके होगा ये तैयार। वाह, किशमिश से भरपूर ये मेरा येलो कलर का मोदक हो गया तैयार। तो मैं इसको अभी इस तरह से रख रही हूँ। ये देखिए मेरा पिस्ता, केसरिया और ये तीन प्रकार के मोदक हो गए तैयार। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब देखिए ये है मेरा वाइट मोदक। तो मैं क्या करूँगी, इसके अंदर लगाऊंगी थोड़े से पिस्ते, थोड़े सी किशमिश, और मैं क्या करूँगी, मैं आधा डालूंगी इसके अंदर। मैं इसको इस तरह से डालूंगी और आधा डालने के बाद मैं इसके सेंटर में रखूंगी ये काजू और बादाम, और हम रख सकते हैं एक किशमिश, और फिर मैं बाकी का आधा भी इसके ऊपर रखूंगी। ये हो गए हमारे स्टफ्ड मोदक। तो बस टाइट हमें बंद करना है, पीछे से स्मूथ करना है, साइड से हटाना है। है ना बिल्कुल आसान, बढ़िया तरीका गणपति को खुश करने का, और कितना इजी मेथड। ये ज़रूर देखिए ये खांचा बंद हो जाए और ये पीछे से स्मूथ हो जाए। तो देखिए इसको भी मैं खोलूँगी, आप देख सकते हैं कितना प्यारा ये मावे से भरपूर बनके तैयार हुआ हमारा मोदक। तो बस अब आखिरी मोदक मैं आपको बता रही हूँ, ये पिंक कलर स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का। ये देखिए इसको भी मैं इस तरह से स्मूथ करूँगी और इसमें भी मैं डालूंगी थोड़े थोड़े से ये ड्राई फ्रूट्स, साथ में होगा ये पिस्ते, और मैं डाल दूंगी इसके अंदर किशमिश। जितना भी आप चाहें इसको रिच बना सकते हैं। और धीरे से हम यहाँ ले आएंगे इसको, और अब हम इसको दबा देंगे, पीछे से भी दबाएंगे, एक्स्ट्रा अपने आप हटता जाएगा। तो ये देखिए हमारा स्ट्रॉबेरी मोदक भी हो जाएगा तैयार। वाओ, है ना खूबसूरत, आप देखिए। तो इस प्रकार से हम सारे मोदक बना के तैयार करते हैं। तो चलिए मिलते हैं मोदक तैयार होने के बाद। तो देखिए ये बन गया स्ट्रॉबेरी मोदक, और ये मेरा ग्रीन मोदक, और ये मैंने वाइट मावे का मोदक बना दिया। ये भी एक वाइट मोदक है। और ये जितनी भी चीज़ें बची थी, जो भी ड्राई फ्रूट्स और सब, इसका मैंने बना दिया ये प्यारा सा मल्टी कलर्ड मोदक। तो बस, और ये है मेरा केसरिया मोदक। तो इस तरह से हम गणपति की पूजा करेंगे और हम देखेंगे कि क्या हमको गणपति बप्पा ये साल देते हैं। उम्मीद करते हैं कि कोविड हमारे जीवन से अब जाएगा और गणेश चतुर्थी कल है, उसके लिए आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप सभी स्वस्थ रहें और अपना मास्क पहनिए, सोशल डिस्टेंसिंग रखिए और एंजॉय करिए ये बढ़िया कलरफुल मेवे के मोदक। मैं एक बार फिर आपको बता देती हूँ कि मोदक आप मावे से बना सकते हैं, चावल के आटे से बना सकते हैं, सूजी से बना सकते हैं और जो भी ड्राई फ्रूट्स आपके पास हों वो आप डाल सकते हैं। और अगर ड्राई फ्रूट्स नहीं भी है तो भी हम गणपति बप्पा की पूजा कर सकते हैं। तो happy Ganesh Chaturthi from Sangeeta's kitchen. Hope you are enjoying the delicious, yummy, tasty recipes. Thanks for watching. Do like and subscribe if you love my videos.